Matrixx OS का 10.6.2 का ऑफिशियल Android 14 बिल्ड का अपडेट आया हुआ है Redmi Note 10 Pro and Pro Max के लिए। तो इसी के बारे में हम बात करेंगे। लास्ट रिव्यू शायद तक मैं 10.4.3 का करीब का किया था, लेकिन अभी यहाँ पे 10.6.2 लेटेस्ट अपडेट आया है और देखेंगे कितने चेंजेस हुए हैं, क्या कुछ फ़र्क पड़ा है इसके अंदर में इस अपडेट में, उसी के बारे में हम बात करेंगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को भी लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो जैसे कि Matrixx OS 10.6.2 का ये जो है ऑफिशियल Android 14 बिल्ड है, Security Patch जुलाई 2024 का है। कर्नल यहाँ पे जो है स्लीपी वाला है, पहले लास्ट अपडेट पे स्ट्रिक्स वाला था, तो कर्नल यहाँ पे जो है चेंज हुआ है। एंड क्यू एस पैनल के अंदर अभी भी जो है लाइट लैग रहते हैं स्क्रॉलिंग में या फिर ऐप ओपनिंग की अगर बात करें तो इन सब में थोड़ा सा लैग है, हैवी तो नहीं है लेकिन हल्का लैग रहता है, काफ़ी लाइट सा। स्क्रीन रिकॉर्डिंग की सेटिंग सेम है, बाकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग से थोड़ा लैग होता है, बढ़ जाता है लैग। वैसे कोई टाइल ऐड नहीं हुआ है, बाकी वॉल्यूम पैनल सेम है। ऐप ओपनिंग एनिमेशन ये आपको जो है थोड़ा अच्छा मिलता है, बस इसमें भी जो है कुछ एप्लीकेशंस पे लाइट लैग ही सिर्फ रहने वाले हैं। और अब चलते हैं हम यहाँ पे कैमरे की तरफ। तो कैमरा सेम है जो लास्ट अपडेट पे था। यहाँ पे लाइका का कैमरा है, फोर के थर्टी एफ एस तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे और वर्जन जो है 5.0 वर्जन के साथ जो लास्ट में था वही सेम आपको मिलेगा। जी के एम इंस्टॉल कर पाओगे, बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है। ऑडियो इफेक्ट्स यहाँ पे था जो कि रिमूव कर दिया गया इस अपडेट में। And Dolby Atmos app drawer पे अभी मिल रहा है, लास्ट अपडेट में जो है साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर था, अब यहाँ पे आ गया। एंड डी आर एम इन्फो के अंदर वाइड वाइन एल वन का सपोर्ट हमें यहाँ पे जो है मिल जाता है। एंड यहाँ पे गैलरी नॉर्मल है, बाकी गूगल फोटो इंस्टॉल करते हो तो आपको अनलिमिटेड स्टोरेज का जो सपोर्ट है मिल जाएगा। कर्नल एस यू का सपोर्ट हमें नहीं मिलता है यहाँ पे। और अगर हम यहाँ पे चलते हैं प्ले स्टोर की तरफ तो ये बिल्कुल सर्टिफाइड है, सेफ्टी नेट पास रहेगा, तो आराम से बैंकिंग ऐप यूज़ आप कर पाओगे इसके अंदर में। और वॉलपेपर एंड स्टाइल की तरफ अगर हम यहाँ पे जाते हैं तो इसके अंदर में हालांकि जो वॉलपेपर यूज़ कर रहा हूँ उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगी। बाकी यहाँ पे थीम्ड आइकन आपको लॉन्चर में मिलता है इसका। एंड यहाँ लॉक स्क्रीन में भी आइकन और फॉन्ट दे दिया गया है, जबकि होम स्क्रीन में मिलता है। मोर लॉक स्क्रीन ऑप्शन में जाओगे तो यहाँ पे जो आपको ऑलवेज शो टाइम इन्फो मिलता है, पहले एम्बिएंट डिस्प्ले में था। एंड यहाँ पे live to check phone new add किया गया है, बाकी डिस्प्ले शेड्यूल्स मिलता ही है। एम्बिएंट डिस्प्ले में भी आप टॉगल वाला सिंपली कर दिया गया ऑन ऑफ का, पहले इसी के अंदर था। एंड अब बात करें यहाँ पे कॉलिंग के बारे में तो इस बार जो है यहाँ पे कैरियर वीडियो कॉल वर्किंग है, लास्ट अपडेट पे काम नहीं कर रहा था। बाकी वाईफाई कॉलिंग वर्किंग है, प्रॉक्सिमिटी सेंसर जो है ये आपका काम कर रहा है, बट कॉल रिकॉर्डिंग का बग अभी हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। और ब्लूटूथ डिवाइस मीडिया कॉलिंग दोनों पे ही जो है यहाँ पे काम कर रहा है। अब अगर बात करें बैटरी बैकअप के बारे में तो टू आवर एटी परसेंट ब्राइटनेस पे वीडियो प्ले करने के बाद एटी सेवन परसेंट जो है बैटरी हमें यहाँ पे मिली है। लास्ट अपडेट पे सेम यूजर्स पे एटी नाइन परसेंट बैटरी जो है देखने को मिली थी। और अब चलते हैं यहाँ पे बैटरी चार्जिंग के बारे में तो सेवेंटी सेवन परसेंट चार्ज करने में वन आवर ट्वेंटी टू या ट्वेंटी थ्री मिनट के करीब का टाइम यहाँ पे लगा है।
और बैटरी ड्रेन देखोगे तो 62% नाइट में था, मॉर्निंग में 59%, यानी कि नॉर्मल बैटरी ड्रेन रहने वाला है, करीब 3% के आसपास जो है बैटरी ड्रेन यहाँ पे हुआ है। एंड तो, तो स्कोर में 3,72,000 इस बार मिला है, लास्ट अपडेट पे 3,86,000 जो है मिला था। और अगर सी पी थ्रोटल की बात करें तो इस बार 85% मिला है और जिप स्कोर मैक्स में 1,43,000 है, एवरेज स्कोर 1,28,000 है। लास्ट अपडेट पे जो सी पी थ्रोटल था हमारा 83% था और जिप स्कोर मैक्स पे 1,57,000 था, एवरेज स्कोर 1,34,000 जो है मिला था। तो कुछ इस तरीके का है। एंड यहाँ पे जो है गीकबेंच स्कोर हमारा जो है सिंगल 696 है, मल्टी, मल्टी स्कोर 1715 है। लास्ट अपडेट का सिंगल स्कोर 731 था, मल्टी स्कोर 1594 जो है मिला था। अब सेटिंग में चलते हैं तो मैट्रिक्स सेटिंग्स के अंदर यहाँ पे बटन में कोई भी चेंज नहीं हुआ है और यहाँ पे लॉक्सिन के अंदर एक चेंज मिल जाएगा, Depth Wallpaper ये न्यू ऐड किया गया इसके अंदर में, तो Depth Wallpaper आप यहाँ पे यूज़ कर पाओगे इसके अंदर, ये यहाँ पे न्यू ऐड हुआ है। बाकी की सेटिंग्स सेम रहेगी, कोई चेंज नहीं हुआ है। मिसलिनियस के अंदर वैसे कोई चेंज नहीं हुआ है, मिसलिनियस सेम रहेगा। और नेविगेशन के अंदर यहाँ पे जो ये सिस्टम एंड जेस्चर के अंदर पहले था नेविगेशन मोड, अब यहाँ पे मूव कर दिया गया नेविगेशन के अंदर। इसके अंदर भी एक ही चेंज हुआ है यहाँ पे कि यहाँ पे आपको होल्ड हैंडल टू सर्च का ऑप्शन न्यू मिल जाता है और बाकी की सेटिंग्स सेम रहने वाली है। एंड नोटिफिकेशन के अंदर में भी कोई चेंज नहीं हुआ, नोटिफिकेशन पे बिल्कुल सेम ही आने वाला है। एंड क्विक सेटिंग्स के अंदर यहाँ पे क्या है कि फूटर ओपेसिटी एक था वो रिमूव हो गया, बाकी सब कुछ आपको सेम मिलेगा, यहाँ पे कुछ भी चेंज नहीं हुआ है, पहले वाली सेटिंग्स रहने वाली है। एंड साउंड के अंदर में भी कोई चेंज नहीं हुआ, साउंड भी सेम है, कोई चेंज नहीं। स्टेटस बार की अगर बात करते हैं तो स्टेटस बार में भी मुझे कोई चेंज यहाँ पे नहीं मिला, तो इन सब सेटिंग्स में बिल्कुल भी चेंजेस नहीं हुआ। यूज़र इंटरफेस भी आपको पहले वाला ही मिलेगा, तो इसके अंदर भी कोई चेंज नहीं हुआ। तो ये सब जो है आपको बिल्कुल सेम पहले वाली सेटिंग्स के साथ मिलेंगे। नेटवर्क एंड इंटरनेट के अंदर चेंज हुआ है हॉटस्पॉट में इसके कि यहाँ पे आपको एपी बैंड और इंस्टेंट हॉटस्पॉट ये दो ऑप्शन आपको इसके अंदर न्यू देखने को मिल जाते हैं, जो कि पहले ये नहीं थे यहाँ पे। और अगर हम बाहर में आते हैं तो यहाँ पे सेम ही है उसे। कनेक्टेड डिवाइसेस के अंदर यहाँ पे कास्ट वर्किंग है, कोई चेंज यहाँ पे नहीं हुआ है। ऐप्स के अंदर जाओगे तो इसके अंदर जो है आपका असिस्टेंट वर्किंग रहेगा, इसको लेके दिक्कत नहीं। क्लोन्ड ऐप जो है वो हमें यहाँ पे जो है मिल जाता है, बाकी लॉन्चर सेम ही रहेगा। लॉन्चर के अंदर ही आपको आइकन के अंदर ही थीम्ड आइकन मिल जाता है, तो यहाँ से डॉक पे जो थीम्ड आइकन है उस पर अप्लाई कर पाओगे डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट करके। तो ये बिल्कुल सेम सेटिंग्स है लॉन्चर की भी, तो यहाँ पे भी कोई चेंज ऐसा फिलहाल नहीं है। और बैक करके चलते हैं बैटरी के अंदर में, तो बैटरी के अंदर यहाँ पे जो है एडेप्टिव चार्जिंग का ऑप्शन है ये सिर्फ यहाँ पे न्यू है, बाकी की सेटिंग्स आपको पहले वाली मिलेगी और कोई चेंज यहाँ पे नहीं है। और फिर आते हैं साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर में, जिसमें यहाँ पे भी सब कुछ सेम ही है, बस लास्ट में डॉल्बी एटमॉस था जो कि अभी आपको ऐप ड्रॉअर के अंदर देखने को मिल जाता है। तो ये कुछ चेंजेस ऐसे रहेंगे यहाँ पे। एंड डिस्प्ले के अंदर ज़रूर चेंजेस देखने को मिला है। यहाँ पे अगर आप नीचे आते हो तो यहाँ पे आपको ऐसे रिफ्रेश रेट का ऑप्शन तो लेटेस्ट वाला ही मिलता है, बट यहीं पे जो है अलाउ विंडो लेवल ब्लर का ऑप्शन न्यू ऐड किया गया है और यहीं पे ऐप रिफ्रेश रेट ये भी यहाँ पे न्यू ऐड किया गया। तो दो ऑप्शन आपको इसके अंदर में न्यू देखने को मिल जाएंगे। और फिर सिक्योरिटी आता है जिसके अंदर आपको यहाँ पे सेटिंग में तो चेंजेस नहीं मिलता है। बाकी रिस्पॉन्स की बात करें तो फिंगरप्रिंट और जो इसका फेस अनलॉक है दोनों ही अच्छी तरीके से काम कर रहा है, तो इसको लेके हालांकि कोई भी दिक्कत यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगा। और मोर सिक्योरिटी के अंदर ऐप लॉक भी अभी यहाँ पे आपको मिल जाएगा। और रोम ये जो है इसको मैं डिक्रिप्ट किया हूँ, वैसे ये जो है बाय डिफ़ॉल्ट इनक्रिप्टेड आने वाला है। और अगर हम यहाँ पे चलते हैं नीचे तो यहाँ पे है सिस्टम, जिसके अंदर आपका यहाँ पे जेस्चर रहेगा जो कि सेम सेटिंग्स है, और यूएसबी कॉन्फ़िगरेशन लेकिन न्यू ऐड किया गया इसके अंदर में। बाकी अपडेटर यहाँ पे मिल जाएगा। और फिलहाल यहाँ पे कोई भी चेंजेस हमें नहीं मिलता है। अगर चलते हैं गेम की तरफ तो यहाँ पे जो गेम स्पेस है ये जो है आपका सेम सेटिंग्स के साथ रहेगा और जो ग्राफिक है इसके अंदर में स्मूथ पे एक्सट्रीम प्लस आपको मिल जाएगा पहले की तरह ही। और गेमिंग परफॉर्मेंस की अगर हम यहाँ पे बात करें तो बैलेंस परफॉर्मेंस के साथ ही आने वाला है, तो गेमिंग में कोई भी इंप्रूवमेंट या फ़र्क आपको देखने को ऐसे फ़िलहाल नहीं मिलेगा। तो बैलेंस परफॉर्मेंस के साथ में ही यहाँ पे जो है आपका ये गेमिंग रहने वाला है इसके अंदर में। बाकी तो सिमिलर या ज़्यादा कुछ खास ऐसे यूआई में या बैटरी में फ़र्क नहीं पड़ा है, बाकी गेमिंग भी आपको सिमिलर ही रहेगा। तो अगर आप ध्यान दोगे तो ज़्यादातर आपको चेंजेस जो हुए हैं वही आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे, बाकी बैटरी या परफॉर्मेंस या एनिमेशन में ऐसा कोई इंप्रूवमेंट आपको देखने को यहाँ पे नहीं मिलने वाला है। तो यही था आज की इस वीडियो में, और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.